हेलो फ्रेंड्स, BSC First Year in Organic Chemistry में शोट कोशन की सीरीज में आज हम कवर करेंगे कोशन नमबर 12 कोशन नमबर 12 में पूछा गया है फासफोरस फॉर्म PCL5 यह जो फासफोरस होता है यह PCL5 फॉर्म करता है whereas nitrogen does not form NCL5 जबकि nitrogen NCL5 फॉर्म नहीं करता है इसका क्या कारण है और यह exam paper में कई बार repeat होता है लगबग हर साल यह कोशन दो नमबर में शोट कोशन के लिए या कभी साड़े तीन नमबर में आपसे पूछा जाता है तो इसका answer आपको किस तरह से देना है आप इसको note down करेंगे The formation of PCL5 may be explained by the fact that the valency cell of phosphorus has vacant d orbitals Phosphorus के valency cell में vacant d orbitals present होते हैं On account of this, one of its 3S electron may be jumped to the vacant d orbitals Thus producing a 5 unpaired electron in valency cell चली मैं आपको diagram की तरू समझाता हूँ देखी friends, phosphorus के case में क्या होता है 3S के अंदर 2 electron है अब ये जो electron है, ये jump करके चला जाता है 3D में 3D में आप देख सकते हैं, vacant खाली रहाँ पर कक्षक है तो ये जो 3S का एक electron है, ये jump करके पहुँच जाता है 3D में और इस परकार से 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि 5 टोटल देखे, 1, 2, 3, 4, 5 पाँच अब यहाँ पर paired करने के लिए हमें electron की जरूत होगे तो इस परकार से 5 chlorine atom आकर के जुड़ जाते हैं ये जो 5 chlorine है आकर के यहाँ पर जुड़ जाएंगे तो इस परकार से बन जाता है PCL5 ये जो 5 unpaired electron आपको दिखाई दे रहे हैं अब ये 5 chlorine atom के साथ bond बना लेते हैं यानि इनके साथ electron को शेयर करके PCL5 का formation कर लेते हैं इस परकार से जबकि दूसरी तरफ अगर हम nitrogen की तरफ देखें तो nitrogen on the other hand does not form n-sil 5 its valency cell does not contain vacant d-orbitals यानि phosphorus की तरह nitrogen के पास d-orbitals खाली d-कक्षक नहीं होते हैं ये इसका answer होगा और ये जो आप green line में देख रहे हैं ये जो green आपको arrow दिखाई दे रहे हैं ये ख्लोरीन को इंडिके करा राइए green arrows indicate the electron share with chlorine atom राइए थैंक ये सो मच वाचिं इस वीडियो